अधि ओई णॉ हो प्रेन्ट, वेलकम डूए souerus में आप सबीका बॉढ पाश वागए denn आज इस वीडियो मीमं डिस्कस करेंगी प्लेन स्केल के बारे में प्लेन स्केल के बारे में ऊल्यडी एक प्रॉबलम हम मनें डिस्कस किया हूए यह प्रॉबलम नमबर 2 स्क्रे ещё है एक संटीमेटर कितना रिप्रेजंट कर रहा है? 5 किलोमेटर्स को ठीक है? Construct a plane scale long enough to measure a distance between अम्दाबाद एन पालंपूर. Indicate on it distance between अम्दाबाद एन मैसाना. अम्दाबाद एन पालंपूर के बिचका distance है 100 km और अम्दाबाद एन मैसाना के बिचका distance 55 km. तो हमें scale बनानी है जो distance measure कर पाए 100 km और इसके बात क्या करना है? हमें indicate करना है distance between अम्दाबाद एन मैसाना. तो सबसे पहला जो हमारा काम होता है जैसे problem 1 में हमने देखा था कि सबसे बाइंड करना होगा हमें actual length of a scale जो हम scale draw करेंगे उसके actual length कितनी होगे ठीक है? तो वह हम find कर सकते है actual length of a scale is equal to RF क्या होता है representative fraction into units of maximum length required to be measured by the scan. तो RF होगा 1 cm divided by 5 km क्योंकि 1 cm कितने को represent कर रहा है 5 km को ठीक है तो यह होगया RF 1 cm divided by 5 km into units of maximum length required to be measured by scale. Scale से maximum कितने measure करना है हमें अमदाबाद आन पालापुर के बिच का distance हो कितना है 100 km तो यह रहा 100 km तो answer आजाएगा 20 cm मतलब कि हम जो scale draw करेंगे वह कितने है क्योंकि 20 cm तो चलिए 20 cm की हमने यह scale draw काल देटी गया उसके बाद उसको हम 10 division में divide करते है 22 cm के 10 division होगे और यह एक division है यह वो indicate कर रहा है 10 km को ठीक है लेंद कितने 20 cm 10 division करते है एक division indicate करेगा 10 km को यह जो first division होथा उसको भी हम sub division में divide करेंगे 10 sub division तो यह होगे sub division और यह division indicate करेगा 1 km को ठीक है तो जहाँ पे यह sub division खतम होते हैं वहाँ पे 0 हमने लिखा और 0 के right side में हम नंबर लेख लिए 10 km 20 km ठीक है क्योंकि एक division में कितने को बता रहा है 10 km को ठीक है और 0 के left side में हमने लिखा 5 and 10 यह बता रहा 5 km और यह 10 km क्योंकि एक sub division बता रहा है 1 km को तो यूनिट हमने यहां पे लिख लिए 1 km किलोमेटर ठीक है दोनों के तरफ सेम यूनिट है उसके बाद representative fraction में लिखना है तो वह कैसे लिखेंगे 1 cm divided by 5 km को भी हम cm में convert करके यहां पे लिख लिए तो हो जाएगा 5 lakh ठीक है इनका question था कि indicate on it a distance between अम्दाबाद और मेसाना मैंस जाना और अम्दाबाद के बीच का distance वह हो भी हम scale पे बताना है तो किता distance है 55 km किलोमेटर ओके तो यह था 0 0 से यह राटन साड़ बेर जाएंगे तो यह आगे यहां पे वहका 50 km और 5 km और तो यहां पे 5 divisions सब्दिविजिन 5 लेंगे तो 5 km और जाएगा तो वह जाएगा टूटल 55 ठीक है तो 0 से राटन साड़ में 50 तक गए 50 km पांच किलोमेटर और और चाहिए तो यह 5 subdivision तो यह होगा 5 km तो तो टूटल होगा यह 55 km तो इस तरीके साब इंडिकेट कर सकते हो डिस्टंस बिट्विन अमदाबाद और मैसना कितना 55 km तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही था आई होब कि आपको यह भी प्रोब्लम समच में आ गया होगा कि किस तरीके से इसको ड्रॉव करते हैं आपको समच में आया है तो वीडियो को लाइक कर कर लिजे अपने दोस्तों के साथ शेर कीजे और अभी तक आपने चल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों सब्सक्राइब भी कर लिजे आपने इस वीडियो को देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत आपारे हो थैंक्यू वर्यमच